Everyone, welcome back to my YouTube channel. Ganesh Chaturthi की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो आज मैंने बनाए हैं गणेश जी के प्रिय मोदक, वो भी स्टीम वाले मोदक। तो ये मोदक बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी फिलिंग तैयार करेंगे, जो हमने इसके अंदर फिलिंग डालनी है। तो मैंने ये पैन रखा, उसमें डाला आधा बड़ा चम्मच घी। फिर हम डालेंगे थोड़े से, ये आधा बड़ा चम्मच मैंने लिए हैं वाइट तिल, ये हम डालेंगे, इनको हल्का सा फ्राई करेंगे। फिर मैंने डाला है इसमें कोकोनट का बूरा, जो बुरादा होता है ना, वो यूज़ करेंगे। आप चाहे तो आप फ्रेश कोकोनट भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने अप्रॉक्सीमेटली एक कप के करीब लिया है। इसको हम कम सेक पे फ्राई करेंगे ताकि इसमें क्योंकि मॉइस्चर है तो वो निकल जाए। फिर मैंने डाला थोड़ा सा बादाम, एक बड़ा चम्मच क्रश करके, और फिर डाली इलायची, इससे बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। फिर हम डालेंगे इसमें गुड़ या शक्कर, ये मैंने डाली है हाफ कप के करीब। तो या तो आप गुड़ डाल सकते हैं, गुड़ की शक्कर डाल सकते हैं, दोनों में से कोई भी डाल सकते हैं। इसको हम कम सेक पे यानी कि लो फ्लेम पे कुछ टाइम के लिए पकाएंगे कि हल्का सा ये मॉइस्ट हो जाए। लेकिन ध्यान रखना, अगर आप ज़्यादा देर पका दोगे तो ये हार्ड हो जाएगी, आपको फिलिंग करने में प्रॉब्लम होएगी इसमें, ठीक है। तो ये हमने तब तक पकानी है तब तक हल्की सी मॉइस्ट रहे। तो ये हमने अलग बर्तन में इसको निकाल लिया। अब हम तैयार करेंगे इसका डो। तो डो के लिए मैंने रखा पैन, पैन में डाला एक कप पानी, पानी में डाला थोड़ा सा घी, यानी कि एक टीस्पून के करीब घी। लोग इसमें नमक भी डालते हैं पर मैंने नमक नहीं ऐड किया। तो ये पानी हमने बॉईल कर लिया, हल्का सा सिम कर ली गैस को। अब हम इसमें डालेंगे राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा, वो इजीली आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। ये मैंने लिया है थ्री फोर्थ कप के करीब, थोड़ा ज़्यादा ही है उससे। इसको हम कम सेक पे अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। जब ये आटा अच्छे से मिक्स हो जाए, आप इसको ढक के रख देंगे कुछ देर के लिए, ताकि अगर कोई एक्स्ट्रा पानी है तो वो उसको सोक कर लेगा। तो ये दस मिनट के बाद मैंने ये परात ली, इसमें मैंने जो आटा मिक्स किया था उसको इसमें निकाल लिया और अच्छे से हमने इसको मलना है। जैसे जैसे हम नॉर्मल रोटी का डो बनाते हैं। तो अगर ये आपके हाथ में चिपकेगा चिपकेगा ही क्योंकि ये चावल का आटा है। तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी ताकि हम इसको अच्छे से मल सकें, अच्छे से मसल सकें और इसका एक सॉफ्ट डो तैयार हो जाएगा। ये देखो, थोड़ी मेहनत ज़्यादा लगती है बट बड़ा अच्छा बनता है ये। तो ये हमने बना लिया। आप इस चावल के आटे की कई बार लोग पूड़ियाँ भी बनाते हैं, रोटी भी बनाते हैं। तो ये हमारा डो रेडी हो गया, ठीक है। तो ये देखिए मैंने इसको घी लगा के थोड़ी देर के लिए रख दिया कि दस मिनट इसको रख देते हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा और है थोड़ा और ये फूल जाएगा। तो दस मिनट बाद हम तैयार हैं मोदक बनाने के लिए। तो ये मैंने लिया मोदक का मोल्ड, उसको अच्छे से ग्रीस कर लिया, उसको बंद किया, फिर लिया थोड़ा सा मैंने आटा, जो हमने चावल का आटा बनाया था, इसको हमने अच्छे से इसके अंदर फिल करना है। फिल करने के बाद हमने इसको फिंगर की हेल्प से इसमें होल बनाना है, स्पेस बनानी है ताकि हम फिलिंग को इसके अंदर डालिए। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ ना, एजेस के पास आपने आटे को कर देना और बीच में एक स्पेस बनानी है ताकि आप फिलिंग को ऐड कर सको। तो ये हमने बनाया होल अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे फिलिंग। फिलिंग डालते हुए अगर गिर जाती है कुछ है कोई बात नहीं, लेकिन आपकी अंदर जो फिलिंग इसमें जा रही है ना, मोल्ड के अंदर जो हमने आटा डाला है उसमें अच्छे से जानी चाहिए। तो ये फिलिंग हमने अच्छे से जितनी चाहिए हमने उतनी ही डालनी है। डालने के बाद अच्छे से हमने उसको प्रेस कर देना ताकि वो अच्छे से बैठ जाए। फिर लिया हमने थोड़ा सा आटा। अगर आपके हाथ में आटा चिपकता है या कुछ है तो आप थोड़ा सा अपने हाथ को ग्रीस कर सकते हैं ऑयल से, मीन्स घी से, देसी घी से। तो अच्छे से हमने इसको प्रेस करना है, इसको कवर कर देना है अच्छे से ताकि ये जो हमारा जो हमने फिलिंग किया है ना वो निकले ना। अब ये हमारा एक सुंदर सा मोल्ड मोल्ड में से हमने निकाला ये मोदक, ये जो गणेश जी को बहुत ही प्रिय है। तो ये देखिए ये हमारा मोल्ड रेडी हो गया। इस तरह से मैंने काफ़ी सारे तैयार कर लिए थे। तो अब हम इनको करेंगे, इनको हम स्टीम करेंगे। स्टीम के लिए मैंने ऑलरेडी कढ़ाई में स्पेस रख के ये मैंने स्टील की छाननी रखी है, उसके ऊपर मैंने केले का पत्ता रखा है और ये सारे जितने मैंने बनाए थे ये मैंने सारे के सारे मोदक इसमें रखे हैं स्टीम करने के लिए। ऊपर से हम डालेंगे सैफरन स्ट्रैंड यानी कि केसर, थोड़ा थोड़ा केसर डालेंगे। जब ये पकेगा ना और केसर का कलर आएगा, इतने सुंदर लगते हैं ना येलो येलो कलर, ऊपर से वाइट एंड येलो कलर। अब हम इनको कम सेक में पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखो कितना सुंदर कलर आया है। एंजॉय और गणेश जी को खुश कीजिए, गणेश चतुर्थी मनाइए और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। Enjoy and give me a feedback, subscribe.